हमने देखा है कि जब भी खासकर मुस्लिम समाज और मुस्लिम समाजों में भी एहल सुन्नत वल जमाद इसको मानने वाले तमाम हजरात जब भी इनके सामने राजनेती की बात करो ये कहते हैं भाई राजनेती की बात मेरे सामने मत करो राजनेती बड़ी गंदी चीज़ है अब एक बात बताईए ताहिर भाई, हम राजनीती से नफरत भी कर रहे हैं, और कानून बनाने के लिए हमें मजबूरन उसी राजनीती, जो हम राजनीती जो होती है, उनी के आगे जुगना पड़ रहा है, तो आखिर क्यों एहल सुनत वल जमाद के मुसल्मान राजनीती से इतनी नफरत करते हैं, राजनीती में आने से क्या हमें फाइदा नहीं मिलेगा, और जो दिन हमें देखना पड़ रहा है, सोचना पड़ता है जुगना कानून बनना कोई मामुली खेल नहीं है, हमारे बंगे जब तक विधान भवन में होंगे नहीं, तो कानून कैसे बन ज ज़रूरी है, कि भई अभी ये कानून की मांग करने से ज़्यादा ज़रूरी है, कि पहले हम एक कोई अपने पॉलिटिकल पार्टी खड़े कर ले, या हम लोग एक प्लेड़ नहीं है, कि अभी हम ऐसे दिन देखने पड़े, तो हम पॉलिटिक से नफरत यू करते हैं फिर विचार सच में हमारे हैं, क्यों आखिए? जाएंगा तो, लेकिन उससे नफरत करना कि नहीं मिर्ची तेज है, तो इसको आवाइड करो, इसको खाना ही बन कर दो, तो यह चीज बराब दुरूस्त नहीं है, वज़ा है, हम लोग ने राजनीती से नफरत करना शुरू कर दिया, पार्टी बनाने की बात नहीं कर रहा ह जो कौम के लिए अगर आगे आते हैं तो उनका हर आदमी भी सपोर्ट करेंगा और आगे आएंगा तो जरूरत है कि हर फिल्ड में हमको काम करने की जरूरत है, राजनीती का जो आप बोल रहे तो यह भी जरूरी है, बस यह है कि जो है अच्छे लोग अगर इसमें भी साथ इसलिलाहियत के लिए अगर वो काम करते तो इंशालला उनको भी सपोर्ट मिलें